Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear student, 20 marks के लिए मैं वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव अपलोड कर रहा हूं आप सभी के लिए। जैसे आप सभी जानते हैं, मैंने पिछली बार 10 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव अपलोड किया था। नेक्स्ट 10 ऑब्जेक्टिव सेकंड लैंग्वेज के अभी अपलोड कर रहा हूं। अच्छी तरह पढ़कर जाइए क्योंकि आपको बहुत सारे क्वेश्चंस इसके आ सकते हैं एग्जाम में। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसको अच्छी तरह प्रैक्टिस करेंगे और अच्छी तरह समझ के जाएंगे। तब तक के लिए चैनल पे बने रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं 21 से, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या कर रहे हैं यहाँ पे। రహీం ఇంట్లో చేపల తొట్టి ఉన్నది। रहीम के घर में मछलियों का एक्वेरियम है। तो इसका पर्याय पदम చేపలు मतलब मछली को कहते हैं और मछली मीनम मत्स्यम, यहाँ पे मीनम मत्स्यम, मीनम का मतलब भी मत्स्यम का मतलब भी वही है। यहाँ पे नीरोध का माने पानी है, पू पुष्प मतलब फूल है, पामु सर्प मतलब सांप है यहाँ पर, तो इसमें से ये डी होगा। మంచి మేలు పర్యాయ పదాల గల పదం। మంచి మేలు अच्छाई अच्छाई है दोनों का मतलब। तो इसके अंदर से पूरा तेजस्सु होशियारी को कहते हैं, श्रेयस्सु अच्छाई को कहते हैं, लेस्सा नहीं, ఏది కాదు ये श्रेयस्सु, बी आपका आंसर होगा। సైనికుడు దేశ సరిహద్దులను కాపు కాస్తుంటాడు। పండిన పంట కాపు సంతోషకరం। సైనికుడు దేశ సరిహద్దులకు కాపు मतलब जो फौजी होता है वो देश के सरहदों पे रखवाली करता है और పండిన పంట కాపుకు సంతోషకరం, अगर उसका कोई रिजल्ट हो जाएगा, उसका रिजल्ट कोई आएगा या जो फसल उगे हुई, जो फसल उगाएगा वो अगर अच्छी निकलेगी तो उसको खुशी होगी। तो कापू को कापू दोनों मतलब सेम है यहाँ पे। कापू मतलब रखवाली करना, देखभाली करना। इसका नाना अर्थालु लिखना है। नाना अर्थालु मतलब यहाँ पे रक्षण हलिकुडु कह रहा है तो यही होगा। रक्षण माने बचाने वाला, हलिकुडु माने देखभाल करने वाला। रक्षण भक्षण कह रहा है माने खाना खा लेना, हिफाजत करना। श्रामिकुडु हलिकुडु मेहनत करने वाला और यहाँ पे खा देखभाल करने वाला, ये सब नहीं होता। इस तरह आपको देखना। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स है, अच्छे मार्क्स देंगे, आप अच्छी तरह प्रैक्टिस करके ही जाना। భూపాలుడు, भूपालुడు का मतलब जमीन की रखवाली करने वाला, जमीन पे खेती बाड़ी करने वाला। तो यहाँ पर जमीन की रखवाली करने वाला, భూమిని పాలించువాడు, जमीन नहीं सो वाला कह रहा है, नहीं होगा। భూమిని నిలమైన వాడు, जमीन के जैसा मंदिर वाला कह रहा है, नहीं। భూమి అందు ఉండు, जमीन के अंदर रहने वाला, ये तीनों में से कोई भी नहीं है। భూమి పాలించువాడు, जमीन पर रियासत करने वाला।
పసరం ప్రకృతి పదాన్ని, पसरम का प्रकृति आपको लिखना है। पसरम का प्रकृति पशु होता है। पसरम मतलब जानवर को हम कहते हैं, इसका प्रकृति होगा पशु। गौरवम को गारवम हम लिख सकते हैं, गौरवम का गारवम आपको पता ही है, इसका विकृति। सरस्वती దినపత్రిక చదువుతున్నది, सरस्वती न्यूज़पेपर पढ़ रही है। तो इसके अंदर గీత గీసిన పదం, इसके अंदर గీత గీసిన పదం कौन सा भी नहीं है। यहाँ अंडरलाइन करे हुए वर्ड्स का पार्ट्स ऑफ स्पीच पहचानो कह रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पर कोई भी एक नहीं है। तो आप सपोज सर्वस्थिति लेंगे तो नामवाचकम होगा, दिनपत्रिका भी नामवाचकम, చదువుతున్నది अगर ले रहे तो क्रिया होगा, वो होगा। इस तरह आप इसको करना है। यहाँ देखिए, రఘు గబగబా స్కూలుకు వెళ్ళాడు, रघु जल्दी जल्दी स्कूल को गया, इसके अंदर क्रिया वो पहचाना है, వెళ్ళాడు क्रिया होगा। रमा उमा బహుమతి తెచ్చింది, रमा उमा के लिए क्या लाई, गिफ्ट लाई, रमा उमा కొరకు उसके लिए यह आएगा। నవీన్ పుస్తకం తీసి చదివాడు, इसके अंदर असमापक क्रिया मतलब इम्प्रॉपर, यहाँ पर नवीन पुस्तकम तीसी यहाँ तक अगर लिखेंगे तो इम्प्रॉपर है, क्योंकि नवीन किताब निकाल कर क्या करा, पढ़ा, फेंक दिया, दूसरों को दिया, एक इनकम्प्लीट होगा। చదివాడు पढ़ा, ये कंप्लीट हो रहा, तो तीसी जो होगा यहाँ पर आपको लिखना है। క్రింది వాకిట్లో సంశ్లిష్ట వాక్యం, यहाँ पर मिक्स्ड सेंटेंस कौन सा है देखिए, లత పూలు కోసి వెళ్ళింది, लता फूल काट कर गई है, లత పూలు కోసింది, लता फूल काटी है, లత పూలు కోయగలదు, लता फूल काटने वाली है, లత ఎప్పుడు పూలు కోస్తుంది, लता कब फूल काट रही है। तो यहाँ पर यही होगा, लता फूल काट कर चले गई, ये होगा। अगर इसको मिक्सड में सिंपल में बनाना है, लता फूल लाई है, लता फूलों को काटी है, इस तरह आप लिख सकते हैं। రవి పుస్తకం చదివాడు, रवि बुक पढ़ रहा, पढ़ा है, पास्ट टेंस पढ़ा है, तो इसका कौन सा टेंस है, ये होगा भूतकालम। లత పుస్తకం రాసింది, लता बुक लिखी है, लता बुक लिखी है, ये कौन सा రాస్తుంది, రాస్తుంది लिख रही है, చదివాడు पढ़ा है पास्ट, రాస్తుంది लिख रही है प्रेजेंट टेंस वर्तमान కాలం। దేశ భక్తులై పదాన్ని, దేశభక్తులు इसको प्लस लगा के लिखना है सिर्फ, बहुत आसान सा है। यहाँ पे देश भक्తులు, तो इसका देश, देशभक्తులు प्लस आई ये भी लिख सकते हैं, देशभक्తులై भी लिख सकते हैं, ये दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं। అక్కా చెల్లెళ్ళు, इसका विग्रह वाक्यम आप लिखना, అక్కా మరియు చెల్లెళ్ళు लिख देना इसको। అక్కా చెల్లెళ్ళు मतलब అక్క మరియు చెల్లెళ్ళు या అక్కయును చెల్లెళ్ళును ये आप लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे हम రెండు కొమ్ములు, इसका समास पहचानना है, बहुत सिंपल है, मैंने ऑलरेडी सम, समास का ऑलरेडी डाला हूँ, इसको द्विगु समास कहते हैं। काउंटिंग आया तो द्वंद्व समास होगा। మన దేశంలో అతి ఉన్నత పదవి రాష్ట్రపతి, గీతానికి పదార్థం ఇది। हमारे कंट्री में सबसे अच्छा जॉब कौन सा है, राष्ट्रपति का है, मतलब प्रेसिडेंट का है। तो గీత గీసిన పదాన్ని इसको उन्नति माने डेवलपमेंट, अच्छा जॉब, बहुत रेस्पेक्टेबल जॉब। ये अंडरलाइन करे हुए वर्ड का मीनिंग लिखना है यहाँ पे। गोप्पा क्या होगा ये? गोप्पा माने अच्छा। विड्डूरम, इसका मीनिंग लिखने के लिए कह रहा है। विड्डूरम, विड्डूरम का मतलब होता है ताज्जुब करना, आश्चर्यम, यहां पर हम लिख सकते हैं। యాదగిరిగుట్ట తెలంగాణలోని కొండ మీద ఉన్న ఒక పుణ్యక్షేత్రం। यादगिरीगुट्टा तेलंगाना के पहाड़ पर है सो एक पुण्य क्षेत्र है। इसके अंदर पर्याय पदाలు, पर्याय पदाలు पहचानना है इसके अंदर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि गुट्टा कोंडा, ये होगा। तो यादगिरी गुट्टा कोंडा कहीं पे है, यहाँ पर अगर है तो आपको लिखना है कौन सा है, कोंडा गुट्टा, ये आपको। స్నేహితులు మన హితం కోరుతారు, दोस्त हमारी अच्छा ही चाहते हैं। हितम, इसका पर्याय पदम लिखना है। तो हितम को मतलब क्या होता है? మంచి మేలు, ये మంచి మేలు होगा। మంచి अहितम अच्छाई बुराई, सन्निहितम कीड़ू दोस्ती नुकसान, मेलु अहितम नुकसान पहुंचाना, ये हो गया। ये हो गया आपका सेकंड वीडियो। इसी तरह एक दो और वीडियोस डालूंगा, आपको 20 मार्क्स पक्के हो जाएंगे। पढ़ने की कोशिश कीजिए। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरीके के वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स।